अमिराज ने कैलाश के सामने अपने जिन्दगी का एक भयानक सच रख दिया था। कैलाश सोच भी नहीं सकता था कि अमिराज का भाई वाक किस तरह का इंसान है। सत्ता के लालच में उसने अपने भाई को इतनी दरावनी मौत दी थी। हर पल अमिराज मरता जा रहा था कैलाश के पास अब कहने के लिए कुछ रह नहीं गया था जो भी शक्तियां आज कैलाश के पास थी उनकी मदद से कैलाश कोई जंग जीट सकता था दुश्मन मुल्क से कोई औशदि ला सकता था पर किसी इंसान को पत्थर बनने से बचा पाने का ना तो ग्यान कैलाश के पास था ना ही शक्ती। उसके चेहरे को देख साफ समझा रहा था कि कैलाश को कोई भी रास्ता नहीं दिख रहा है। अमिराश को इस परेशानी से निजात दिलाने का पर उमीदों के साथ खड़ा ऑली का राजा अमिराश कैलाश की परिस्तिति देख नहीं पा रहा था। जैसे डूपते को तिनके का सहारा भी बहुत होता है। वैसे ही अमिराश कैलाश से पूछता है तो तुमने उस कागस के तुकडे में लिखा था कि तुम्हारे पास मेरी परेशानियों का हल है अब क्या मेरी ये कंडिशन देखने के बाद भी तुम यही का होगे या फिर मैं ये समझूं कि मेरा यहां आना बेकार ही रहा कैलाश के पास अमिराज के सवालों का कोई जवाब नहीं था पर उसे अपन कहीं बातों को डिफेंड करते हुए कहता है आपकी ये कंडिशन बहुत ही खौफनाक है पर मैं इस तरह के किसी भी शौक के लिए तैयार भी नहीं था जैसे ही कैलाश ये कहता है अमिराज के पीछे खड़े उसके गार्ड एक दूसरे को देखते हैं और अजीब सी स्माइल पास करते हैं मानो वो पहले से ही अपने राजा के यहां आने का नतीजा जानते थे पर इन सबसे अन्भिग्ये अमिराज की उच्सुकता भड़ती जा रही थी उत्तेजित होकर अमिराज पूछता है तो क्या मैं मान लू कि राजा दक्ष के उत्रादिकारी ने मेरे साथ ख क्या सजा हो सकती है अमिराज के मूड को बिगड़ता देख कैलाज की धड़कने तेज होने लगी थी उसके पास आगे कहने को कुछ था नहीं वो असमंजिस में था कि अमिराज से कहे तो क्या कहे पर इतने में कैलाज को अंततह नौकरम की अवाज सुनाई देती है कैलाज इस राजा की बिमारी का इलाज मेरे पास है पर उससे कहो कि अगर इसे इस परेशानी से अपनी जान बचानी है तो इसे उसकी कीमत चुकानी पड़ेगी मैं एक दवा बना सकता हूँ जो अमिराज के हातों को पहले की तरह ठीक कर सकती है पर उसके लिए इसे एक लाख मनी मुझे देने होंगे चुप क्यों खड़े हो मेरे सवालों का जवाब दो वरना तुमें अभी यहीं मार दिया जाएगा अमिराज का गुस्ता कैलाज की खामोशी के साथ बढ़ता जा रहा था कैलाज जवाब देता है महराज मैंने यह नहीं कहा कि आपकी समस्चा का हल मेरे पास नहीं है मैंने तो बस अपनी चिंता जाहिर की थी आपके सामने आप किस परेशानी का हल मेरे पास है पर जैसे की मामुली से मामुली चीज की कीमत होती है मैं यह जानना चाता हूँ आपने अपनी जान की क्या कीमत लगाई है अमिराज को कैलाश का कॉन्फिडेंस काफी प्रभावेत करता है पर वही बात उसके गार्ज को खटकती है पर उन्हें कुछ भी बोलने का अधिकार नहीं था इसलिए वो चुप ही रहते हैं अमिराज कहता है मेरी जान की कीमत है आली और अंगीराज जैसे राज्यों में रह रहे लाखों लोगों की खुशियां अगर मैं मर जाता हूँ तो वाक इन राज्यों में रह रही प्रजा के लिए एक अभिशाब बन कर आएगा वाक और उस बेगुना प्रजा के बीच मैं एक दिवार बन के खड़ा हूँ मेरे रहते वाक इस दिवार को कभी पार नहीं कर पाएगा अब तुम बताओ क्या कीमत लगाओगे एक ऐसे इनसान की जान की कैलाश कहता है जिस औशदी से आपकी जान बचाई जा सकती है वो कोई आम औशदी नहीं है और नहीं उसे बनाने वाला कोई आम वैद डेड़ लाक मनियों की जरूरत होगी उस औशदी को तैयार करने में और मुझे कुछ समय भी देना होगा कैलाश की मांग सुनकर एक बार अमिराज भी सोच में पढ़ जाता है एक 20 साल के लड़के को अपने सामने खड़ा देख उसकी मांग सुनके वो सोच रहा था कि क्या वो उस पर विश्वास कर सकता है डेर लाख मनिया ओली के राजस्व का एक बड़ा हिस्सा था क्या इतनी बड़ी रकम इस लड़के को दी जा सकती थी ये सोच कर अमिराज कहता है मैं तुमारी बात पर कैसे विश्वास कर लूँ तुमारी मांग कोई छोटी नहीं है तुम भी जानते हो कैसे विश्वास कर लूँ कि जो तुम कह रहे हो सही है कि तुमारी बताई औशदी मेरी जान बचा सकती है क्यालाश का confidence धीरे धीरे लौट रहा था वो कहता है महराज इस वक्त अगर कोई किसी बात की गारंटी ले सकता है तो वो है आपकी मौत की पर मैं आपको एक उम्मीद दे रहा हूँ विश्वास करना या ना करना आपके हाथों में है मैं बस यह कह सकता हूँ कि अगर मेरी बातें गलत निकली तो आप जो सजा मेरे लिए तै करेंगे मैं सर जुका के उसे मान लूँगा अमिराज भी काफी देर तक कैलाज की कही बातों का आंकलन करता है पीछे खड़े गार्ज भी एक बार के लिए इस थब्द थे उन्हें भी कैलाज के दावों में उम्मीद दिख रही थी शायद सामने खड़े इस लड़के के दावों में सच में वजन हो और उनके राजा की जान बचाई जा सके पर अमिराज के लिए ये निर्णे लेना थोड़ा मुश्किल दिख रहा था उसने अभी तक कुछ कहा नहीं था केलाज भी ये तै नहीं कर पा रहा था कि अमिराज के मन में क्या चल रहा है आखिरकार अमिराज कहता है मेरी मौत के बाद क्या हो सकता है मैंने तुमें बता दिया है तुमसे मुझे उम्मीद तो है पर अगर तुम मेरी मजबूरी का कोई बद्दा मजाग बनाने आये हो तो यह जान लो कि तुम्हारे इस जूट से ना सिर्फ तुम अपनी जान से हाथ दो बैठोगे बलकि वाक से पहले मैं तुम्हारे पिता को मार डालूँगा और पूरे अंगीरा को मेरे गुसे का ताप जहलना पड़ेगा बोलो है तुम्हे मनजूर कैलाश जानता था कि अमिराज ऐसा करने में सक्षम है अगर वो चाहे तो किसी भी वक्त दक्ष को मार सकता था अंगीरा में तूफान की तरह बरस सकता था पर साथ ही कैलाश यह भी जानता था कि उसके साथ नौकरम था और नौकरम की कही बात गलत नहीं होती कैलाश कहता है मुझे मनजूर है पर जिन डेर लाक मणियों की बात मैंने की है वो मुझे काम शुरू करने से पहले ही चाहिए तुमारी मांग कल सुबह तक पूरी करती जाएगी अमिराज कैलाश से कहता है तो मैं भी जल से जल आपको वोशदी लाके दूंगा कैलाश जवाब देता है तुमारे पास दो दिन का समय है तीसरे दिन इसी समय है मैं यहां आउँगा अगर वो आशदी और तुम मुझे यहां नहीं मिले तो मैं वापस महल नहीं जाओंगा तुम जानते हो उसके बाद मेरा अगला कदम किस और बढ़ेगा कैलाश अपना सर जुका कर गुटनों के बल बैठ जाता है और कहता है मुझे आपकी यह शर्च मनजूर है माराज और जरा भी वक्त नहीं लगता राजा मिराज अपने गार्ज के साथ वहां से मानों गायब हो जाते हैं उनके जाने के बाद कैलाश राहत की सांस तो लेता है पर अब उसे वो आशदी समय रहते लानी होगी तभी उसे फिर से नौकरम की आवाज सुनाई देती है तुम्हें उन आशदी के बारे में सोचने की ज्यादा जरूरत नहीं है कैलाश जैसे ही तुम मुझे मेरे मांगे गए एक लाख मनी दे देते हो मैं तुम्हें वो आशदी उपलब्द करा दूँगा कैलाश पूछता है तो क्या तुम मनी मिलते ही मुझे वो आशदी दे सकते हो नौकरम जवाब देता है हाँ बिलकुल क्योंकि आशदी तो मैंने पहले ही तयार कर ली थी कैलाश कहता है तो यह बात तुमने मुझे से पहले क्यों नहीं कहा क्या तुमने मुझे बताया कि तुम अमिराज से मेरी मांगी हुई एक लाख मनियों के अलावा और पचास हजार मनियों की मांग करोगे नौकरम कैलाज को छेड़ते हुए पूछता है नौकरम का सवाल कैलाज के चहरे पर एक चाला की भरी मुसकान ले आता है जिसे छुपाते हुए कैलाज कहता है तुम्हे क्या लगता है अपनी और अपने पिता की जान का रिस्क लेकर मैं सिर्फ अमिराज की जिन्दगी बचाऊंगा बाकी की वो पचास हजार मनियों से मैं अपनी शक्तियों को बढ़ाऊंगा इसके बाद कैलाज थोड़ा उदास होकर कहता है पता नहीं पर बच्पन से ही डैड ने मुझे कभी भी पैसे नहीं दिये हाला कि मुझे किसी भी चीज की कमी नहीं थी पर बहुत ही कम ऐसा हुआ जब डैड ने मेरे हातों में पैसे मेरा बेटा ओली में किस तरह बसर करेगा कहां रुकेगा क्या खाएगा पर शायद इसमें भी उनकी कोई सोच हो इससे मेरे अंदर सर्वाइवल इंस्टिंक्ट तो आ ही रही है और अब मैंने कुछ पैसे भी बना लिये हैं यकिनन तुमारी मदद के बिना यह सब मुमकिन नौकरम कहता है मैं समझ गया कैलाश तुम्हे यह बात कहने की जरूरत नहीं थी अब तुम चाहो तो तुम्हे यहां इस वीराने में रुकने की भी जरूरत नहीं है तुम आली में किसी भी महंगे से महंगे होटल में सुईट बुक कर सकते हो कर तो सकता हूँ पर यह पैसे मैं यूही जाया नहीं करूँगा इसका इस्तमाल सिर्फ अपनी शक्तियां भढ़ाने के लिए ही करूँगा कैलाश नौकरम को जवाब देता है फिर वो कुछ सोसता हुआ आगे कहता है शायद डैड मुझे यही सिखाना चाते थे पैसो की की अब शायद मुझे से बहतर कोई नहीं जानता अपने डैड की बात करते हुए कैलाश अचानक अपने आपको अकेला महसूस करता है वीरान रात में उस घने जंगल के बीच खंडर हो चुके उस मंदिर में कैलाश को अब अचानक ठंड का एहसास होता है बरफ गिरना भी करने में जुठ जाता है इधर मलारी में राजा दक्ष अकेले अपने कक्ष में बैठे किसी सोच में डूबे हुए थे इतने में नीरा का वहां से गुदरना होता है वो अपने गुरू को देखकर उनके कक्ष में प्रवेश करती है और पास आकर कहती है गुरू जी आप जिद दिख रहे हैं क्या बात है नीरा के सवाल से दक्ष का ध्यान तूटता है और वो कहते हैं नीरा तुम कब आई जी बस यहां से गुदर रही थी तो आपको देखा आप टेंशन में लग रहे हैं नीरा कहती है अपने चेहरे से चिंदा की लखीरे दूर करते हुए राजा दक्ष कहते हैं क्यालाश के बारे में सोच रहा था मैं नीरा क्यालाश के बारे में सब ठीक तो है क्यालाश के साथ नीरा यहां अंजान बनने की कोशिश करती है वो नहीं चाहती थी कि उसके गुरु जी को यह पता चले कि क्यालाश कहां और क्यों गया है उसकी उसे है राजा नीरा की और देखते हैं और मजाकिया लहजे में पूछते हैं मुझे यकीन नहीं कि तुम नहीं जानती कि कैलाश कहां और क्यों गया है नीरा का सर अचानक नीचे हो जाता है फिर भी उसके चेहरे की शरम छुप नहीं पा रही थी वो जैसे तैसे कहती है गुरुजी मुझे माफ कर दीजिए मैंने आपसे यह बात छुपाई असल में मुझे कैलाश नहीं यह बताने से मना किया था उसने कहा था कि यह मिशन उसके लिए बहुत इंपोर्टेंट है और सेंसिटिव भी राजा दक्ष गहरी सांस छोड़ते हुए अपना सर हिलाते हैं और कहते हैं तुमसे सही कहा है उसने नीरा एक बहुत ही बड़ा शड्यंत्र हौली में होने वाला है राजा मिराज को उनका भाई सप्ता से ना सिर्फ बेदखल करना चाहता है और उसकी नजर मलारी पर भी है उनके शक्तियों का सामना हम नहीं कर सकते राजा की बात सुनकर नीरा का कलेजा बैठ जाता है वो विचलित होकर पूछ उठती है फिर इसमें कैलाज क्या कर पाएगा गुरू जी उसकी शक्तिया तो बहुत ही कम है राजा का भी सर नीचे था अपनी गल्ती मानते हुए वो कहते हैं ना जाने मेरी भी निर्णे लेने की शमता को क्या हो गया है मैंने कैलाज के उपर शायद फिर से उसकी शक्ति से ज्यादा भोज डाल दिया है और उसे फिर से एक ऐसे खतरनाक मिशन में भीज दिया है मैंने उससे यह तक नहीं पूछा कि वहाँ जाने के बाद वो सब मैनेज कैसे करेगा कैसे पराय मुल्क में अपना गुजारा करेगा नीरा देखती है कि राजा दक्ष अपनी बात कहते कहते एक बड़ी सी खिड़की तक जा चुके थे और उनकी नजरें दूर आली की ही दिशा में टिकी हुई थी मानो वो कैलाज को देखने की कोशिश कर रहे हो क्या राजा दक्ष की दुश्चिंता सही साबित होगी और कैलाज के ओपर कोई बड़ी विपदा आ जाएगी पर ऐसा होता प्रतीत नहीं हो रहा है कैलाज ने तो ऑली में भी सफलता की सीड़ियां चड़ना शुरू कर दिया है पर भविष्य ने अपने पीछे क्या छुपा रखा है यह तो भविष्य को ही पता है तो कैलाज के साथ आगे क्या घटता है यह जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और सुनते रहिए मैं मरेगा नहीं सिर्फ पॉकेट एफम पर नीरा अपने गुरू जी की मानसिक अवस्था देखकर उन्हें दिलासा देते हुए कहती है गुरू जी जहां तक मैंने देखा है कहलाश में अचानक इतने बदलाव हो चुके हैं कि हमारा उन्हें मान पाना थोड़ा मुश्किल हो गया है जिस तरह से उसने तक्षे और निकेत को परास्त किया वो हमारी समझ के बाहर की बात थी और उससे भी बड़ा कारणामा तो त्रिगुन भूटी को दुश्मन मुल्क से लाने का था ना जाने कितने ही मुश्किलों का सामना करना पड़ा होगा उसे ऐसा करने में हम इस बात को नदर अंदाज नहीं कर सकते कि हर बार कैलाश ने सफलता ही आसिल की है पिता होने के नाते आपका ऐसा चिंतित होना लाजमी है पर मुझे लगता है कि हमें अब कैलाश की शक्तियों को कम आगने की गलती नहीं करनी चाहिए नीरा की कही बातों ने राजा दक्ष के मन को थोड़ी राहत जरूर दी थी वो मुड़कर नीरा की तरफ देखते हैं और कहते हैं तुम्हारी कही हर एक बात सच है नीरा पर तुम, मैं, हम सब क्या तुम्हें नहीं लगता किसी अंधेरे में रखे गए हैं कुछ तो है जो हम नहीं जानते हैं मेरा मन रह रहकर बस उसी बात को सोचता है कि अचानक कैलाश के अंदर इतनी सारी शक्तियों का संग्रहन कैसे हुआ मेरा मन और मस्तिश्क बार बार यही सवाल पूछता है पर कोई भी जवाब नहीं मिलता है इस बात का जवाब नीरा के पास भी नहीं था उसने भी कई बार कैलाश से सच जानने की कोशिश की थी पर कैलाश ने हमेशा किसी बहाने का सहारा लेते हुए नीरा के उन सवालों को चक्मा दे दिया था और आज क्या राजा दक्ष क्या नीरा सभी इस बात से अन्भिग्य थे कि कैलाश के साथ ऐसा क्या हो रहा था सभी नीरा कहती है कैलाश ने मुझे भी अभी तक इस बारे में कुछ बताया नहीं है माराज मैं भी सत जानने की उतनी ही इच्छुग हूँ जितना आप आज नहीं तो कल सत सामने आई ही जाएगा पर तब तक हमें अपने मन को इस बात से ही खुश रखना होगा कि कैलाश के अंदर का यह बदलाव बहुत ही अच्छा है उसके लिए आपके लिए और पूरे अंगिरा के लिए भी नीरा की बात राजा दक्ष को सही मालूम होती है वो मुस्करा कर नीरा की और देखते हैं और कहते हैं रात काफी हो गई है नीरा अब तुम अपने कमरे में जाओ जी गुरू जी ऐसा कहकर नीरा वहाँ से निकल जाती है अपने कक्ष में आते ही नीरा के चेहरे में चिंता के बादल वापस मंडराने लगते हैं वो तुरंत अपना फोन निकालती है और क्यलाश को कॉल करती है पर कॉल कनेक्ट नहीं हो पाता है थकी सी नीरा अब मायूद भी लग रही थी उसके मन में कई खयाल आ रहे थे मंदिर में कैलाश भी सोने की कोशिश कर रहा था आग की तेज लपटें कैलाश के शरीर को वहां की हड़ी जमात देने वाली ठंड से काफी राहत पहुचा रही थी पर इस आराम के समय में भी कैलाश की आँखों में नींद दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रही थी वो भी नीरा के ही खयालों में खोया हुआ था उसका मॉबाइल पूरी तरह से डैड हो चुका था कैलाश अपने मॉबाइल को वापस जमीन पर रख देता है उसे दुख है कि वो इस अकेले पन में नीरा से बात नहीं कर पा रहा वो यहां ऑली में गुजारे हर एक पल को उसके साथ साज़ा करना चाता था पर कर नहीं पा रहा था करवट बदलता हुआ कैलाश अपनी आँखें बंद कर सोने की कोशिश करता है इदर अमिराज अपने महल के कक्ष में बैठा था उसके दोनों गार्ड भी वहां मौजूद थे उनके बीच कैलाश के साथ हुई उस मुलाकात के बारे में ही चर्चा चल रही थी और शायद अमिराज के सामने खड़े उसके विश्वस्निय गार्ड अमिराज को एक बार अपने इस निर्णे के बारे में दोबारा सोचने के लिए मजबूर कर रहे थे और इसी कोशिश में उनमें से एक गार्ड कहता है माराज यह सही कह रहा है हमें इतनी बड़ी रकम उस लड़के के हातों में देने से पहले एक बार फिर से सोच लेना चाहिए कैलाज के बारे में हम सब जानते हैं राजा दक्ष के बेटे के पास कोई भी शक्तिया नहीं है यह बात किसी से छुपी नहीं है और फिर अचानक आज उसका आप से ऐसी संदिक दवस्था में मीटिंग करना और वो दावा करना जो हमारी हजार कोशिश के बाद भी ठीक नहीं हो पाया राज्य के बहतरीन से बहतरीन तजुर्बेकार वैद जिस काम को अंजाम न दे सके वो कैलाश के लिए कैसे संबव है ऐसा क्या है उस लड़के के पास जो आपको इस परिशानी से निजात दिला सके अमिराज शानती से अपने गार्ड की बातें सुन रहा था वो अपनी आखें बंद कर लेता है ऐसा देख दोनों गार्ड एक दूसरे की तरफ देखते हैं कुछ सोचकर अमिराज अपनी आखें खोलते हुए कहता है इस लड़के के अलावा और कोई तरीका या उपचार है हमारे पास पर महराज एक गार्ड अपने तर्क रखने की कोशिश ही करता है कि तभी अमिराज आगे पूछता है क्या हो अगर उसके दावों में दम निकला तो जानते हो उसका क्या नतीजा होगा ऐसा कहकर महराज अपने गार्ड को देखता है दोनों के सर नीचे थे अमिराज अपनी बात पूरी करते हुए कहता है अली के इस राजा को दूसरा जन मिलेगा मैं मरने से नहीं डरता पर मेरे बात वाख अली के साथ क्या करेगा यह तुम सब जानते हो वाख को ऐसा करने से रोकने के लिए उस लड़के की मांग मुझे बहुत छोटी लग रही है कल उजाला होने से पहले के लाज के पास दो लाख मनी पहुचा दी जाए दो लाख मनी? पर महराज उसकी मांग तो मात्र देड़ लाख मनी की थी गार्ड अमिराज से कहता है अमिराज के चहरे के बदले भाव देख कर ही गार्ड आगे कहता है आप जैसा कहें महराज मैं अभी मणी का प्रबंद कर लेता हूँ दोनों गार्ड अपने सर नीचे करते हैं और वहां से जाने लगते हैं तभी अमिराज उनसे कहता है कैलाज को मेरा एक संदेश पत्र देना ऐसा कहकर अमिराज एक कागस पर कैलाज के लिए एक मैसेज लिखता है और उसे सील बंद कर अपने गार्ड को दे देता है जिसे लेकर गार्ड वहां से चले जाते हैं इधर रात का अंधेरा अब छटने ही वाला था सूरज की लालिमा भी आसमान में फूटने लगी थी अलाव की आग ठंडी हो चुकी थी उसमें से अब बस हलका हलका धुआ निकल रहा था और कैलाश अभी भी गहरी नीन में ही था इतने में बादलों से गरजना सुनाई देती है जिससे कैलाश की नीन तूटती है और अपनी आखें मलता कैलाश जमीन पर बैठ जाता है और आसमान की और देखता है उड़ा में उड़ते हुए उसके सामने आ जाते हैं। उन्होंने अपने साथ एक बड़ा सा संदूक भी ले रखा था। संदूक काफी वजनी था जिसे जमीन पर रखने से उसमें सुराक हो गया। और कुछ मणी उन सुराक से गिर गए। कैलाश समझ जाता है कि यकीनन उस संदूक में उसके मांगे हुए डेड़ लाक मनी होंगे। वो कुछ कहता नहीं है बस उन गार्ड्स के सामने जाकर खड़ा हो जाता है। हमिराश के गार्ड्स अभी भी कैलाश को शक बरी निगाहों से देख रहे थे। उसे उनकी आखें अभी भी आजमा रही थी। पर इन सब से कैलाश को कोई फरक नहीं पड़ रहा था। काफी देर कैलाश को यूहीं देखने के बाद एक गार्ड आगे बढ़ता है और कैलाश के आगे हाद बढ़ाते हुए कहता है। कैलाश कुछ सोचता हुआ उस खत को ले लेता है। दूसरा गार्ड संदूग खोलता है। कैलाश देखता है कि पूरा संदूग मणियों से भरा हुआ है। कुछी देर में अमिराश के दोनों गार्ड वहां से चले जाते हैं। वापस अकेले होने पर कैलाश अमिराश के भेजे उस खत को खोलता है और उसे पढ़ता है। अमिराश ने खत में लिखा था। कैलाश तुम से मिलने के बाद मेरी जिन्दगी की उमीद फिसे जाग गई है। तुमारे कहे मुताबिक मैं तुम्हें डेड़ लाक नहीं बलकि दो लाक मनी भेज रहा हूँ। जो भी शक्तिशाली ओशदी तुम मेरे लिए लाने वाले हो वो मुझे मेरी जरूरत से ज्यादा चाहिए। उमीद करता हूँ तुम मुझे मायूस नहीं करोगे। कैलाश खत पड़कर सोचने लगता है कि क्या यह काम नौकरम के लिए पॉसिबल होगा। इतने में कैलाश को नौकरम की आवाज सुनाई देती है। हाँ कैलाश अमिराज ने कीमत अधा कर दी है और मैं उसको उसकी मांग के मताबिक वो आशदी दे सकता हूँ। नौकरम की आवाज सुनकर कैलाश को राहत मिलती है। वो कहता है वैसे भी मैंने अमिराज को उनके हाथ ठीक करने की बात कही थी। पर अगर तुम कहते हो कि हम यह काम कर सकते थे तो फिर ठीक है पर मेरे सामने एक और परेशानी खड़ी है। वो क्या नौकरम कैलाश से पूछता है। कैलाश कहता है इतनी सारी मनिया मैं समालूँगा कैसे। यह संदूग पूरा का पूरा मनी से भरा हुआ है और बहुत भारी है। मेरे अकेले के बस में नहीं इसे हिला पाना। नौकरम की अवाज सुनाई देती है। संदूग खोल के तो देखो, मुझे नहीं लगता अब वो संदूग इतना भी भारी है। कैलाश को कुछ समझ नहीं आता, वो आगे बढ़ते हुए पूछता है, क्या मतलब? और जब कैलाश संदूग वापस खोल के देखता है, तो उसका दिल ही बैठ जाता है। वो देखता है कि संदूग में अब बस कुछ ही मनी रह गई है। कैलाश पूछता है, भाकी की मनी कहा है? अभी तो यह संदूग मनी से भरा हुआ था। नौकरम कैलाश को बताता है, हमारी डील के मताबिक मैंने डेड़ लाख मनी उसमें से कंज्यूम कर ली हैं। अब इस संदूग में बस वही मनी बची है जो तुमने कमाए हैं। कैलाश नौकरम से कहता है, तुमने पहले से ही वह मनी कंज्यूम कर ली, फिर ओशदी कहा हैं? और अब मैं इन बची हुई मनीों को कैसे समालूँगा? मेरे पास तो इने रखने के लिए कुछ है नहीं। नौकरम कैलाश को बताता है, कैलाश ओशदी भी तयार है और वो तुम्हें जब जरूरत होगी मिल जाएगी, रही बची हुई मनीों की बात तो तुम मुझसे एक बैग भी खरीच सकते हो। कैलाश को यह सुनकर थोड़ी हसी आजाती है और वो खिलखलाते हुए पूछता है, तुम क्या शॉपिंग माटो जो मैं तुमसे कुछ भी ओर्डर कर सकता हूँ। नौकरम जवाब देता है, हाँ कैलाश पर मैं कई गुना अपग्रेड़िड प्लैटफॉर्म हूँ। लिएनन एक कीमत दे कर तुम कुछ बहतरी चीजें मेरे इस प्लैटफॉर्म से खरीद सकते हो। कैलाश कहता है, अभी तो मुझे कुछ ऐसा चाहिए जिसके अंदर मैं अपनी इन मणियों को रख सकूँ। इसके लिए तुम्हें मुझे 200 मनियां देनी होंगी कैलाश और मैं तुम्हें तुम्हारी जरूरत के लायक एक बहुत ही नायाब चीज दे सकता हूँ। वैसे तो यह चीज अभी डिसकाउंट में मिल रही है पर कुछ समय के बाद यानी ठीक एक मिनिट के बाद तुम्हें यह चीज के हजार मनी देने होंगे तो तुम्हें जल्दी निर्ने लेना होगा कि तुम्हें वो चीज लेनी है या नहीं। नौकरम कैलाश से कहता है कैलाश सरप्राइस था कि नौकरम के पास ऐसी कौन सी चीजे हैं मनी होने की वज़े से कैलाश वो चीज खरीदने का निर्ने लेता है वो कहता है ठीक है मुझे वो बैक चाहिए कैलाश देखता है कि सामने संदूक में रखी कुछ मनियां कम हो जात उस फटे पुराने जोले का साइज भी कैलाश की हतेली से जरा सा ही ज्यादा था उस बैक को देखकर कैलाश ठगा सा महसूस कर रहा था क्या नौकरम ने कैलाश के साथ कुछ मजाक किया था क्या कहीं ऐसा ही मजाक नौकरम अमिराज के सिलसले में तो नहीं कर रहा है क्योंकि कहीं अगर ऐसा है तो कैलाश का आने वाला समय बहुत ही कठिन होने वाला है क्या होगा कैलाश के साथ क्यों इतनी कीमत लेकर नौकरम ने कैलाश को एक फटा पुराना जोला थमा दिया जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ इन सभी सवालों के जवाब के साथ फिर हाजिर होंगे मैं मरेगा नहीं के अगले और रोचक एपिसोड में सिर्फ पॉकेट एफेम पर यह क्या चीतड़ा थमा दिया है मुझे तुमने और उसके 200 कीमती मणी भी ले लिए शिकायती अंदाज में केलाश नौकरम से आगे कहता है ऐसा छोटे से फटे पुराने थेले का मैं क्या करूँगा मेरे मड़ी मुझे वापस चाहिए तुमें क्या लगता है इस चीठड़े में मैं अपने उन 50,000 मड़ीों को रख लूँगा नौकरम अब तक केलाश की सारी शिकायतें सुन रहा था केलाश को गुस्ते में पाकर नौकरम की मशीनी आवाज में थोड़ा बदलाव लगता है वो कहता है केलाश तुमारा खरीदा हुआ यह थेला अब वापस नहीं हो सकता केलाश वापस गुस्ते में कहता है थेला मत कह तो इसे चीथड़ा है यह, कहते थे नायाब चीज है, क्या यही है तुम्हारे उस नायाब प्लैटफाउं का प्रोड़क्ट? I think you are a scam and nothing more, तुम्हारा गुस्ता लाजमी है, पर अब चूंकि इस बैक को वापस नहीं किया जा सकता, तुम्हें नहीं लगता कि एक बार के में करते हुए एक गहरी सांस छोड़ता है, और आगे बढ़कर उस थेली को उठा लेता है, इसी दोरान कैलाश को नौकरम की आवाज दुबारा सुनाई देती है, जैसा कि मैंने कहा था कैलाश, ये वाकई में एक खास बैग है, इसका नजारा ठीक, इसके मालिक की तरह ही ह होता है, क्या मतलब? उस छोड़ी सी थेली को पास से निहारते हुए कैलाश नौकरम से पूछता है, नौकरम समझाते हुए कहता है, इसका मतलब कैलाश, जैसा तुम्हारा भेस होगा, तुम्हारा यह बैग वैसा ही दिखेगा, और चूंकि तुम अभी एक गरीब भूडे का भेस लिये हुए हो, इस वजह से तुम्हें और बाकी सभी को यह खास बैग वैसा ही दिखेगा, अब यह तुम्हारा साथ ही है, जितना भी कीमती सामान तुम्हारे पास है, सब तुम इसमें डाल सकते हो, नौकरम की बात सुनकर कैलाश की हसी छूड जाती है, और वो कहत है, इस छोटे से तुम्हारे बैग में मैं अपने पूरे पचास हजार मनी डाल सकता हूँ, क्यों मजाक कर रहे हो सुबह सुबह मेरे साथ, नौकरम कहता है, पचास हजार तो नहीं, हाँ, पर उननचास हजार आठ सो मनी तो जरूर रख सकते हो, और उसके अलावा भी बहु पूटा हुआ संदूब भी, अगर तुम चाहो तो इस बैग में डाल सकते हो, क्यालाश को नौकरम की बातें अविश्वसनियें लगती है, पर वो यह भी जानता था कि ऐसा कुछ भी नहीं था जो नामुम्किन था, और ऐसा सोचते हुए क्यालाश उस थैली के अंदर देख पा रहा था, उस थैली को तुरंत अपने से उसे दूर कर कैलाश कुछ देर के लिए समझने की कोशिश करता, अपने हातों से मुठी भर मनी कैलाश थैली में डालता है और अंदर देखता है, पर थैली का भार जरा भी नहीं भड़ता है, ऐसा देख कैलाश के चेहरे पर स्माइल आ जाती है, और वो लगातार कई बार मुठी भर मनी उस छोटी सी थैली में डालता है, थैली के भार में जरा भी जाफा नहीं होता है, पर एक-एक मनी अंदर देखे जा सकते थे, कैलाश तुम एक साथ अपने सारे मनी इसमें डाल सकते हो, नौकरम आखिर में क कैलाश से कहता है, और कैलाश वैसा ही करता है, कैलाश के बचे हुए सारे मनी उस छोटी सी जादूई थैली में समा जाते हैं, और उनका वजन भी बहुत ही कम हो जाता है, अंत में कैलाश अपनी गलती मानते हुए कहता है, मैंने फिर से तुम पर शक किया, मुझे माफ करना वाकई में ये थैली जादूई है मुझे ये उफर करने के लिए मैं तुमारा तहे दिल से शुक्र गुजार हूँ धन्यवाद नौकरम कहता है मेरा काम ही तुमारी मदद और मार्ग दर्शन करना है कैलाश मुझे तुमारी किसी भी कही बात का बुरा नहीं लगता कैलाश ने कल से कुछ खाया नहीं था उसे बेहत भूग का एहसास होता है वो कहता है अब मेरे पेट में चुहे कुद रहे हैं बहुत भूग लग रही है मुझे नौकरम कैलाश से कहता है तुम इन मडियों का इस्तमाल अपनी भूग मिटाने के लिए कर सकते हो कैलाश इतना तो तुम डिजर्व करते हो ठीक कहा तुमने और वहां मैं अपना मुबाहिल भी चार्ज कर सकता हूँ नीरा से भी तो बात करनी है ना जाने वो क्या सोच रही होगी कि ओली जाने के बाद फिर से कैलाश मुझे भूल गया कैलाश ऐसा कहता हुआ वहां से आगे भड़ जाता है इधर ओली शहर के बहारी इलाकों को रिफ्यूजी एरिया बनाया गया था इस इलाके में संभाला से अपनी जान बचा के आए लोगों को ठहरने की जगे दे दी गई थी शहर में आकर यहां के लोग कोई छोटा मोटा काम करके अपना जीवन यापन किया करते थे इसी इलाके का एक रहवासी था जीवा यह भी जैसे तैसे संभाला से अपनी जान बचा कर यहां आने वालों में से एक था और अपने आपको काफी किस्मत वाला भी मानता था जीवा एक नॉर्मल इंसान था शक्तियों में भी मूल योग के दूसरे चरण में ही फसा जीवा एक साव दिल इंसान था यहां रह रहे लोगों का बहुत ज्यादा शोशन किया जाता था इन्हें थोड़े से पैसो के लिए काफी काम करना परता था पर यहां रह रहे लोग ऐसा करने के लिए भी खुशी खुशी राजी रहते थे इस इलाके को कई भागों में बाटा गया था और हर भाग के एक सूपरवाइजर था जिसके नीचे यह सभी निगरानी में रहा करते थे वो सूपरवाइजर इन्हें काम भी दिलाया करता था अगर वो चाहे तो किसी भी वक्त इन रिफ्यूजीज को वापस उनके राज्य रवाना कर सकता था किसी भी इनसान को जब इतनी पावर दे दी जाए तो उसका करप्ठ होना तै हो जाता है और ऐसा ही कुछ बीकू के साथ भी हुआ था बीकू और उसके साथ ही सभी रिफ्यूजीज को बुरी तरे परिशान कर रहे थे ना तो वो लोग उन्हें ठीक काम दिया करते थे और ना ही उनके हक तो पूरे पैसे जीवा भी बीकू के अंडर था और जैसा काम बीकू उसे देता था उसे मजबूरन सर जुका के करना पड़ता था जीवा अकसर बीकू और उसके गुंडे साथियों के हातों मार खा चुका था उन्हें उसका उनसे सवाल करना बिलकूल पसंद नहीं था वही जीवा था कि अपने हक का पैसा ना मिलने पर वो बीकू से बहस करने लगता और फिर उसे उनके गुस्से का सामना करना पड़ता था पिछले तीन दिनों से जीवा के पास काम नहीं था उसके पास आज खाने के लिए भी कुछ नहीं था और जीवा को मुफ्स का खाने से अपना पेट भरना कतई मन्जूर नहीं था इसलिए मजबूरन जीवा बीकू से फिर बात करने का तै करता है और अपने छोटे से क्वाटर से निकल जाता है जब जीवा अपने उस रिफ्यूजी कौाटर्स की तंग गलियों से गुजरता है तो वहां की हवा में ही उदासी और दुख का उसे एहसास हुआ करता है क्योंकि वहां रह रहे कोई भी अपनी खुशी से वहां रहने नहीं आये थे अपनी और अपनों की जान बचा कर लोग किसी तरह बस वहां आ गए थे और जैसे तैसे अपना जीवन चला रहे थे रोज की तरह आज भी बीकु एक बड़े से ट्रक के साथ खड़ा होकर लोगों को उस ट्रक में डाल रहा था जिने वो चाता उसे ट्रक में जाने का मौका मिल रहा था काम मिल रहा था जीवा भी सामने आकर उस लाइन में खड़ा हो जाता है जीवा का सर जुका हुआ है और अब धीरे धीरे लाइन आगे बढ़ती जा रही थी जीवा देखता है बीकु ने एक बुड़े आदमी को एक जोर का तमाचा मारा है और जीवा तक उसकी चिलानी की आवाज सुनाई देती है इधर लाइन में तो ऐसे खड़ा है? मानो यह ही है जो आली का पूरा काम कर देगा हट जाना इधर से और दिखना नहीं मुझे आज के बाद या टाइम पे काम करने वालों की जरुवत है टाइम पास करने वालों की नहीं जीवा देखता है कि बीकु के आदमी एक बुड़े आदमी को भीड़ से उठा कर दूर फेंकाते हैं दीरे दीरे लाइन आगे बढ़ रही थी और जीवा भी कुछी दूर था बीकु के बीकु की नजर भी जीवा पर पढ़ गई थी उसके चहरे पर एक अजीब सी शैतानी भरी स्माइल आ चुकी थी बुड़े के साथ बीकु का बरताव देखकर जीवा का खून खौल उठता है पर आज उसने अपने आप को किसी तरह संभाल लिया था उसे पैसो की सक्त जरूरत थी वो भूका था कुछी देर में जीवा बीकु के सामने आकर खड़ा हो जाता है बीकु से देखके तुरंत अपने आदमी से पूछता है लोगों की और दरूरत है क्या बीकु का साथ ही कहता है नहीं बॉस आज का कोटा पूरा हो गया जीवा की आँखों में देखते हुए बीकु बोलता है चल जा वापस अपनी खूली में जाकर तोड़ लेना फ्री के टुकडे बीकु की कही बाते सुनकर जीवा के दिल में साप लोट रहा था पर वो बेबस था कुछ नहीं कर सकता था अपना सर जुका कर जीवा वापस जाने लगता है तभी बीकु का दूसरा साथी आकर उसके कानों में कुछ कहता है जिस बात को सुनकर बीकु की शैतानी आखों में एक अलग ही चमक आ जाती है और वो जोर से चिला कर कहता है ओए एक काम है तेरे लायक करेगा ग्या जीवा तुरंत मुड़कर बीकु की तरफ उम्मीद भरी नजरों से देखता हुआ कहता है जो भी काम हो मैं कर सकता हूँ चल बैट ट्रक में बीकु जीवा से कहता है और बिना समय गवाए जीवा ट्रक पर सवार हो जाता है बाकी के लोग जिने काम नहीं मिला था वो सभी दुखी होकर वापस लोटने लगते हैं बीकु उनसे कहता है चलो चलो सब वापस जाओ कलाना कल तुम लोगों को कुछ काम दूँगा मैं ऐसा कहता हुआ बीकु चुने हुए मजदूरों को ट्रक में भर कर वहां से निकल जाता है इधर कैलाश अब आली में आ चुका था और भीड से गुजरता हुआ किसी एक अच्छी होटल की तलाश में था उसका पहनावा अभी भी वही बूडे का था बस फर्क यह था कि आज कैलाश के पास एक छोटा सा जोला भी था जिस पर किसी का भी ध्यान नहीं जा रहा था कोई भी उस जोले को देखकर ये नहीं कह सकता था कि उसमें बेश कीमती मनी हजारों की तादाद में थे कैलाश को अब उसका खरीदा हुआ बैग बेहद पसंद आने लगा था अपने जादूई बैग के बारे में ही सोचता हुआ कैलाश अब भीड से होता हुआ कैलाश से अपनी दूरी बना कर ही चल रहे थे इतने में कैलाश को भी एक अच्छा सा रेस्टरॉंग दिखता है वो वहाँ खाने के लिए आगे बढ़ जाता है गेट में बड़ा दर्बान कैलाश को देखकर उसे अंदर जाने की अनुमती नहीं देता है वो उससे कहता है अरे बाबा इधर अंदर जाना अलाउट नहीं है बड़े लोगों के खाना खाने की जगए है यह आप कहा जा रहे हो मैं भी तो बड़ा ही हूँ बेटा कैलाश उस आदमी के सवाल के जवाब में कहता है कैलाश की बातों से दर्बान को हसी आजाती है पर वो स्ट्रिक्ट लहजे में वापस कैलाश से कहता है मैं उम्र की नहीं हैसियत की बात कर रहा था बाबा तुमारे यहां खाना खाने की हैसियत नहीं है बाबा जाओ यहां से और पासी रिफ्यूजीस के लिए लंगर लगा रखा है महराज ने जाकर वहां अपना पेट भर लो ऐसा कहता हुआ वो दर्बान कैलाश के कंधे पर अपना हाथ रखता है और उसे जकरता हुआ कैलाश को दर्वाजे से दूर करने की कोशिश करता ही है कि कैलाश को यह बेज़ती नागवार गुदरती है और गुस्से में आकर कैलाश उस दर्वाज के हाथ को पकड़ कर वापस घुमा देता है फोर्स इतना तेज होता है कि उस दर्वाज का पूरा शरीर हवा में कई बार घूम कर जमीन में धराम से गिर जाता है तब तक कैलाश के कदम आगे बढ़ चुके थे और वो अब होटल के बड़े दर्वाजे से अंदर दाखिल हो जाता है दर्वान अपने आपको समालता है और वापस खड़ा होकर कैलाश के पीछे भागता है जिस वक्त कैलाश ने उस दर्वान को हवा में ही पटकनी दी थी तब ही रिफ्यूजीस से भरी ट्रक वहां से गुजर रहा था और यह पूरा नजारा बीकु ने देख लिया था वो तुरंट ट्रक से नीचे कूद कर होटल की और भागता है और उसके पीछे उसके चारो साथी भी भागते हैं क्या होता है कैलाश के साथ उस होटल में क्या कैलाश को अंततहर अबनी शक्तियों का प्रदर्शन करना पड़ेगा क्या बीकु और उसके गुंडे कैलाश की सच्चाई जान जाएंगे उसका चहरा जिसे अब तक उसने च्छिपा रखा था सबके सामने ले आएंगे जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ इन सभी सवालों के जवाब के साथ फिर हाजिर होंगे मैं मरेगा नहीं के अगले और भी रोचक एपिसोड में दर्बान जमीन पर इतनी जोर से गिरा था कि उसका दिमाग पूरी तरह से चकरा चुका था और उसी कंडीशन में वे होटल के दरवाजे की और भागता है पर कुछी कदम उसके आगे बढ़ते हैं और वो फिर से लडखडाता हुआ डिस्बैलेंस होकर गिर जाता है उसकी नजरें यू तो होटल के दरवाजे पर ही थी पर वहाँ पहुँचने के लिए उसका शरीर अब साथ देता नहीं दिख रहा था इस बार दर्बान अपने आपको वापस खड़ा करता है पर इसके बजाए कि वो तेजी से उस बूड़े का पीछा करे पहले वो अपने आपको समालने की कोशिश करता है और इसी दोरान बीकू और उसके आदमी भी वहाँ पहुच जाते हैं और दर्बान से कहते हैं क्या हुआ? कौन है वो बूड़ा? दर्बान की नजर बीकू पर पड़ती है और अपने सामने कुछ चार-पांच हट्टे-कट्टे बंदों को पाता है इन्होंने सरकारी यूनिफॉर्म पहन रखी थी दर्बान तुरंथ उनको सल्यूट करता हुआ कहता है सर मैं नहीं जानता कौन है वो बूड़ा बस मुझे चक्मा देकर अंदर चला गया मैंने उसे रोपने की काफी कोशिश की पर बीकू उस दर्बान को टॉंट मारता हुआ कहता है तुम्हारी कोशिश देखी हमने बीकू अपने साथियों से कहता है चलो अंदर देखते हैं किस रिफ्यूजी में इतनी हमत आ गई है सभी होटल के अंदर प्रवेश करते हैं उनके पीछे दर्बान भी जैसे तैसे अंदर आ जाता है सभी अंदर आकर देखते हैं तो वहाँ सब नॉर्मल पाते हैं होटल के अंदर की बड़ी सी लॉबी जिसमें कई गैस देखे जा सकते थे अंदर ही एक कैफेटेरिया भी था जहां लोग बैट कर सुबह सुबह ब्रेकफ़स्ट का लुट्फ उठा रहे थे यहां कहीं भी उस बूड़े को नहीं देखा जा सकता था बीकू उसके आदमी और दर्बान सभी की नजरें सिर्फ उस आदमी को खोज रही थी जिसने बिना इजाज़त इस बड़े से एक्सक्लूजिफ होटल में गुसने की गलती की थी बीकू अपने साथियों से कहता है देखो चारो और यहीं कहीं होगा बीकू का ओर्डर मिलते ही उसके आदमी रोबोट्स की तरह चारो और फैल जाते हैं बूडे को कहीं भी नहीं देखा जा सका था सभी अचरज में थे कि वो बूड़ा आखिर कहां गायप हो गया चालाग बीकू भी यह समझ नहीं पा रहा था कि इतने कम समय में कोई आखिर कैसे गायप हो सकता है या तो वो कोई इनसान था जिसके पास काफी शक्तियां हो या फिर वो किसी ऐसी जगे जाकर छुपा हो जहां लोगों का कम ही आना जाना होता हो ऐसा सोचते हुए बीकू तुरंट दर्बान से पूछता है वाश्रूम किस तरफ है दर्बान जवाब में कहता है सर आईए मेरे साथ और ऐसा कहते हुए दर्बान बीकू को होटल के दूसरे पार्ट की तरफ ले जाता है इसी दोरान बीकू का एक साथ ही होटल में ही काम कर रहे एक एमपलॉई से पूछता है अरे सुनो तुमने किसी गरीब बूड़े को जिसने फटे पुराने कपड़े पहन रखे है ऐसे किसी को अभी यहां से गुदरते देखा है क्या एमपलॉई तुरंद बताता है हाँ सर अभी बस तो उस कॉरिडूर की तरफ आगे गया था पता नहीं उसे अंदर आने किस ने दिया सर वो आगे गया है आप सभी को दिख जाएगा बताये गए डारेक्शन में भागते हुए वो आदमी आगे पूछता है क्या है उस तरफ सर आगे आपको वाश्रूम मिलेगा हो नहो वो वहीं गया होगा एम्पलॉई जवाब देता है बीकू का आदमी अपने साथियों के साथ भागता हुआ वाश्रूम तक पहुँच जाता है वहीं उन्हें बीकू भी मिल जाता है दर्बान उसके ठीक पीचे ही खड़ा था एक बड़ा सा दर्वाजा था जिस पर लिखा था मैं उस दर्वाजे को घेरे हुए अब पांच-छे मुस्तंडे खड़े थे बीकू अंदर जाने का ओडर देता है और एक एक करके सभी वाश्रूम के अंदर दाखिल होते हैं एक लंबा सा हॉल जिसकी एक दिवार पूरी तरह कांच की बनी हुई थी और उससे ही लगा वाश्टिंग्स की लाइन ठीक उस शीशे की दिवार के सामने कई दर्वाजे दिख रहे थे वाश्रूम में बीकू और उसके आदमियों के अलावा और कोई भी नजर नहीं आ रहा था बीकू इशारा करते हुए अपने आदमियों को कहता है चेक करो सब दर्वाजों को बीकू की और पर उसके आदमी हर दर्वाजे को चेक करने लगते हैं पूरा का पूरा वाश्रूम खाली था दर्वान ये देख के बोलता है सर वो शायद यहां नहीं आया हो सकता है कि वो रूम्स में छुप गया हो बीकू का ध्यान अपने ही साथियों पर था दर्वान की बात सुनकर वो रियाक्ट तो नहीं करता पर उसे उसकी बात में लॉजिक दिखाई देता है वो अपने आदमियों से कहता है चलो कहीं और ढूंडते हैं सभी वाश्रूम से बाहर की और बढ़ जाते हैं इतने में उन में से एक आवाज लगाते हुए कहता है सर सभी उसकी और देखते हैं और वो आदमी इशारे के जरीये कहता है कि उसके सामने वाला दर्वाजा लॉक है कोई उसके अंदर छुपा हुआ है उसका कहना था और वहां मौजूद सभी बिना समय वेस्ट करे उस लॉक्ड दर्वाजे के पास चले आते हैं फ्लश की आवाज उस केविन के अंदर से आती है और बहार खड़े लोग पूरी तरह तयार दिखते हैं सभी ने अपने हाथ में स्टिक्स रखी हुई थी अटैक करने के लिए तयार फ्लश की आवाज धीमी होती है और अंदर जो भी था वो अंदर से लैच को अनलॉक करता है बीकु दो कदम आगे बढ़ता है इस उमीद में कि जैसे ही वो बूड़ा बाहर निकलेगा सबसे पहला वार बीकु ही उस पर करेगा सभी उमीद से उस लॉक्ट दरवाजे के खुलने का वेट कर रहे हैं और उनका इंतजार तो खतम होता है पर उनकी उमीद तूड जाती है जैसे ही दरवाजा खुलता है उनके सामने कोई बूड़ा नहीं बलकी एक कम उम्र लड़का होता है जो फटे पुराने कपड़े नहीं बलकी हाई क्लास बिजनेस अटायर में था कहीं से भी वो ना तो बूड़ा था और ना ही गरीब यह देख सभी की उम्मीदों पे पानी फिर जाता है वो लड़का भी अचरज में पूछता है क्या बात है यू वांट सम्थिंग आप लोग मेरा बेट कर रहे थे बीकू कहता है नो सर हमसे गलती होई माफ कीजिएगा ऐसा कहकर उस लड़के को अकेला छोड सभी बहां से निकल जाते हैं इस वाकिये के बाद बीकू और उसकी टीम पूरा होटल छान मारती है पर उस बूड़े को पकड़ना तो दूर उसे देख तक नहीं पाती आखिर में ठक हार के बीकू अपने साथियों से कहता है छोड़ो उसे शायद वो कहीं निकल गया है हम सब अपना समय वेश कर रहे हैं निकलना चाहिए बस बीकू का यह कहना था कि सभी उसके पीछे हो जाते हैं और होटल की लॉबी की और बढ़ जाते हैं जब बीकू वहां से गुजर रहा था तो उसे वो लड़का दिखता है जिसे उन लोगों ने वाश रूम में देखा था अब वो लड़का कैफेटेरिया में बैठा अपना इलाबरेटिड ब्रेकफस्ट इंजॉय कर रहा था बीकू से समाइल करता हुआ आगे बढ़ जाता है वो लड़का भी बीकू की तरफ समाइल करता है और वापस अपने मील पर ध्यान लगा लेता है उसके पास एक लगजूरियस बैग था जो की ठीक उसके पैरों के पास जमीन में देखा जा सकता था यह लड़का कोई और नहीं कैलाश ही था उस कैफेटेरिया में बैठा कैलाश अपने ब्रेकफस्ट का मज़ा लेता हुआ उन सभी को चक्मा देने से काफी खुश दिख रहा था और उन्हें मायूस वापस लोटते देख रहा था इसके बाद कैलाश अपने सामने रखे लजीज ब्रेकफस्ट की तरफ देखता है और मज़े लेते हुए उसका स्वाद चकता है इतने दिनों के बाद कैलाश की भूक मिट रही थी बाद आते ही बीकू और उसके आदमी अपनी ट्रक पर सवार होकर आगे की और भर जाते हैं और अंदर कैलाश अपना खाना खतम करता है वेटर को टिप करता हुआ वो वहाँ से निकल जाता है उसके साथ अब वो फटा पुराना थैला की जगे एक लगजूरियस बैग ने ले ली थी कैलाश के बाहर आते ही दरबान उसे देखके सल्यूट मारता है कैलाश उसे देखके अपना सर हिलाता है और उसके सल्यूट को एड्रेस करता है अपनी जेब से कुछ पैसे निकाल कर उस दरबान के हातों में रखते हुए कैलाश कहता है यह रखिये अपनी चोट दुरुस्त करा लेना यह कहकर कैलाश आगे बढ़ जाता है कैलाश की कही बात दरबान को समझ नहीं आती है पर जब उसकी नजर कैलाश के दिये पैसो पर जाती है तो सारे खयाल संधे की जगे आश्चर ले लेता है कैलाश ने उसे इतना बड़ा टिप दे दिया था जो वो पूरे दिन सल्यूट ठोक ठोक के भी नहीं कमा सकता था अपने सारे दर्द भूलकर वो दरबान दिल से कैलाश को दूआ देता है पर अब तक कैलाश उसकी नजरों के सामने से अब गायप हो चुका था इदर बीकू की टरक सारे मजदूरों को लेकर एक ख़दान में पहुँशती है यह बड़ी सी माइन में एक साथ सैक्डों हजारों की जरूरत पढ़ती थी और लगबख सभी मजदूर यहां बाहर से आई हुए लोग ही थे ऑली के लोग इस माइन में या फिर किसी भी और माइन में काम करना पसंद नहीं करते थे यहां जान का काफी खत्रा रहता है और अक्सर लोग यहां अपने बाजू या पैर खो बैठते हैं पर रिफ्यूजीज से भरे इस ट्रक के लोगों के पास और कोई दूसरा चारा भी तो नहीं था और वो सारे यहां अब लाइन में लग कर अपना नाम दर्ज कराने में जुट जाते हैं ताकि दिन के अंत में उनके लिखे नाम की बदौलत उन्हें पैसे मिल सकें जीवा भी उसी लाइन में खड़ा अपनी बारी आने का इंतजार कर रहा था और दूर खड़े बीकू और उसके आदमी उसे ही देख रहे थे बीकू का एक साथी उससे कहता है बीकू सर बुलाओं सा आदमी को बहुत गरम हो रहा था उस दिन मेरी तो आग ठंडी नहीं हुई है उसे मार कर भी बीकू भी जीवा को ही देख रहा था अपने सर हिला कर वो अपने आदमी को इजाज़त देता है उसका चहरा देख कर ही समझ आ रहा था कि उनके मन में जीवा को बेज़द करने का प्लान पहले से ही चल रहा था बीकू का आदमी अवाज लगाता है अरे ओ, हाँ तू, आजा आजा, इदर आजा जीवा ने उन लोगों को देख लिया था और समझ भी गया था कि वो उसे ही आने का इशारा कर रहे थे जीवा ना चाते हुए भी लाइन से दूर होता हुआ बीकू की और आगे भड़ता है जब जीवा बीकू के सामने आकर खड़ा होता है तो कन्फ्यूजड होकर पूशता है हाँ सर आपने मुझे क्यों बुलाया मैं तो बस काम करने आया हूँ कोई भी गलती नहीं किये मैंने बीकू के आदमी जीवा की बात सुनकर हसने लगते हैं बीकू कहता है अरे गलती की है इस वज़े से थोड़ी ही न तुझे यहां बुलाया है वो तो बात ऐसी है कि तुझे यहां काम नहीं करना है जीवा बीकू की बात नहीं समझ पाता है और कहता है मतलब सर मैं कुछ समझा नहीं देख ऐसा है बीकू जीवा के मज़े लेते हुए कहता है तुझे हमने यहां माइन में काम करने के लिए नहीं लाया था तेरे लिए तो हमने पहले से ही कुछ दूसरा काम सोचा है जीवा समझ जाता है कि हो नहो बीकू उसे ऐसा कोई काम देगा जो बेहद कठिन हो कोई ऐसा काम जिसमें या तो उसकी जान चली जाएगी या भी उसे और भी बेज़द करना चाते थे वो लोग पर बेचारे जीवा के पास उनकी बात मानने के अलावा और कोई चारा भी तो नहीं था वो चुपचाप अपना सर नीचे कर लेता है बीकू और उसके साथियों को जीवा की हालत देखकर मज़ा आ रहा था सभी के चहरों में एक अजीब सी खुशी दिखाई पड़ती है एक ऐसी खुशी जो किसी को दुख या तकलीफ पहुँचा के मिले बीकू आगे बढ़कर जीवा के कंदों पर हाथ रखते हुए कहता है आओ आओ मेरे साथ मैं तुम्हें तुम्हारा काम दिखाता हूँ बीकू जीवा को वहां से लेकर दूर पहाडी की और लेकर जाने लगता है दीरे दीरे वो लोग माइन से दूर होने लगते हैं जीवा और बीकू के पीछे उसके साथ ही भी चल रहे थे कुछी देर में जीवा को वो लोग माइन से काफी दूर ले आई थे बीकू जीवा को सामने दिखाते हुए कहता है देख लो यह है तुम्हारा काम अपना आज का काम सामने देखकर जीवा का दिल बैठ जाता है ऐसा क्या काम था जो बीकू जीवा से कराना चाता था क्या इसके बाद जीवा की हालत और भी खराब हो जाएगी क्या उसकी भूप मिट पाएगी और कैलाश के साथ आगे क्या होगा उसने बखू भी उन लोगों को चकमा दे तो दिया था पर क्या वो अब अपने असली रूप में ही ऑली में घूमेगा और अमिराज के सामने भी वो इसी भेस में आएगा या फिर वापस उस भूड़े का गैट अप धारन कर लेगा जानने के लिए सुनते रहिए मैं मरेगा नहीं सिर्फ पॉकेट एफिम पर इधर कैलाश काफी खुश दिख रहा था जिस मिशन पर वो आया था उसका एक मेजर पार्ट उसने जीत लिया था रही वाक की प्रॉबलम तो वो जानता था कि अमिराज एक बार पूरी तरह से ठीक हो जाएगा तो फिर शायद वो खुद ही अपने भाई से निपट लेगा कैलाश नौकरम से एक सवाल करना चाता है वो पूछता है अमिराज की दवाओं का इंतिजाम हो गया की नहीं कैलाश को नौकरम की आवाज सुनाई देती है हाँ कैलाश दवा तो पहले से ही उसी मंदिर में पड़ी हुई थी बस तुम्हें उन्हें उनकी जगह से निकालना होगा बस पहले से ही मौजूद थी और निकालना होगा से मतलब कैलाश कन्फ्यूजड हुआ नौकरम से सवाल करता है नौकरम कैलाश को बताता है कैलाश उस खंडर नुमा मंदिर में ही वो औशधियां तुम्हें मिल जाएंगी मंदिर की एक मूर्ती के नीचे मैंने वो औशधी रख दी है वो किसी के हाथ नहीं आने वाली बस तुम्हें वहां समय पर जाकर उन्हें निकालना है और अमिराज को दे देना है बस तुम्हारा काम खत्म उसके बाद अमिराज उन दवाओं को लेकर अपनी परेशानी दूर कर सकता है कैलाज के मन में संतुष्टी थी कि नौकरम ने उसे पहले से ही सब बता दिया था अब उसके लिए शायद ये काम ज्यादा मुश्किल नहीं था कैलाज को एहसास होता है कि जब वो ऑली के उस भीड भाड वाली जगए से गुजर रहा था तो उसे वहां से गुजर रही कुछ लड़कियां मुस्कुराते हुए देख रही थी और ऐसा एक नहीं दो तीन बार हो गया था कैलाज को अचानक अपने असल रूप का एहसास होता है कैलाज तुरंट अपने आपको भीड से दूर करता है वो नहीं चाता था कि वो अपने असली रूप में लोगों की नजर में आए लड़कियों का अट्रेक्शन पॉइंट बनना किसे अच्छा नहीं लगता कैलाज को भी अंदर ही अंदर यह बात मीठी सी खुशी तो दे रही थी पर साथ ही उसे इस एसास के साथ नीरा की भी याद आती है वो तुरंट अपना मुबाइल निकालता है जो की अभी भी डेड था जिसे देख कैलाज काफी डिसपॉइंटेड फील करता है नीरा से बात करने के लिए उसे अब जल्द से जल्द अपने मुबाइल को चार्ज करना होगा बीकू जीवा की हालत देख कर बहुत ही ज्यादा खुश था वो कहता है क्या हुआ अभी तो मैंने तुझे काम समझाया ही नहीं है और तेरे चहरे से रंग गायब हो गया जीवा के सामने अंतहीन पहाडियों की श्रंखला के साथ तीन विशालकाए नाले दिख रहे थे यह आली शहर की सारा वेस्ट वाटर यहां डिस्पोस किया जाता था तीनों नालों में हर एक से तूफानी बहाओ के साथ नाली का पानी बह रहा था मानो किसी डैम से पानी छोड़ा जा रहा हो और यह गंदा पानी सीधा एक गहरी खाई में जाकर गिर रहा था जीवा को उस खाई की गहराई नजर भी नहीं आ रही थी पर जिस तेज बहाओ के साथ उन नालों से पानी निकल रहा था उसके कमपन से जीवा के दिल की धड़कने बढ़ चुकी थी जीवा के पास पिछले कई दिनों से काम नहीं था और उसे आज पैसे कमाना ही था अपनी भूख से निजात पाना ही था भड़ी हुई दिल की धड़कन के साथ जीवा पूशता है क्या करना होगा मुझे बीकू उसे कहता है देख पीछे जिस जगे से हम आ रहे हैं वहाँ पांच माइन्स एक्टिव हैं परिशानी यह है कि इन नालों का पानी बहकर उन माइन्स में भी आ रहा है और काम रुक रहा है आउटपुट कम हो रहा है मैं चाता हूँ कि पहले तो तू आगे जाकर उन तीनों नालों के वाल्स बंद कर और फिर नीचे उतर कर देख कि कहां से पानी माइन्स में गुस रहा है जब वो पॉइंट मिल जाए तो उसकी मरम्मत करके वापस इन नालों के वाल्स खोल दे जीवा ने आज तक इस तरह का काम नहीं किया था उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो किस तरह उस नालों के वाल्स बंद करेगा और कैसे उस गहरी खाई में नीचे उतरेगा जीवा यह बात सोच ही रहा था कि बीकू उससे आगे बताते हुए कहता है और हाँ तुझे यह काम आदे घंटे के अंदर करना होगा क्योंकि अगर यह तीन नाले उससे ज्यादा देर के लिए बंद रह गए तो आली की सबी नालियों से पानी वापस निकलने लगेगा शेहर का निचला हिस्सा गंदी नाली के पानी से भर जाएगा और इसकी सजा भी है जो भी इसका जिम्मदार पाया जाएगा उसे जेल में डालने का कानून है ऐसा कहकर बीकू जीवा के रूखे हुए चेहरे की और देखता है जीवा कहता है पर मुझे तो आप लोग माइंज में काम करने के लिए लाए थे फिर इस जगह यह काम देने का क्या मतलब है कोई मतलब नहीं है हमें तो जितने लोगों की जरुवत थी वो पूरी हो गई थी तुझे देखा तो दया आ गई और यह काम भी यादा गया अब तेरे उपर है करना है तो तेरे लिए यही काम है वरना चलता बनी यहां से ऐसा कहकर बीकू अपने साथियों से कहता है लगता है यह नहीं करना चाता जाने दो अब यहां से चलते हैं किसी और को यह काम दे देंगे अपने हाथ से कठिन ही सही पर कमाने का मौका जाता देख जीवा कह उठता है अरे मैंने यह तो नहीं कहा कि मैं यह काम नहीं करूँगा पर इसमें बहुत ज्यादा खत्रा है जान भी जा सकती है मेरी बस इसी लिए बीकू का एक साथ ही कहता है सर लगता है डर लग रहा है इस लड़के को जाने दो हम चलते हैं नहीं नहीं मैं काम करने को तयार हूं जीवा मजबूर होकर जल्दी से कहता है फिर कुछ सोचता हुआ पूछता है पर पैसे कितने मिलेंगे इस काम के बीकू उस शिकारी के तरह देख रहा था जिसके बिछाय जाल में आसानी से उसका शिकार फस रहा हो वो जीवा से कहता है पैसे उतनी मिलेंगे जितनी देर का काम है आदे गंटे के 20 रुपे बनते हैं जीवा जानता था कि इन महज 20 रुपियों से उसका पेट नहीं भर पाएगा पर और कोई भी चारा ना होने के कारण मजबूरन उसे हां करना पड़ता है वो कहता है ठीक है मैं ये काम करूँगा केलाश ने अपना मुबाइल चार्ज कर लिया था और चार्ज करते ही पहला कॉल केलाश नीरा को लगाता है नीरा अपने आफिस में बैठ कर अपने काम में डू भी हुई थी कि उसका मुबाइल रिंग होता है नाम कैलाश का फ्लेश होता देख नीरा की आँखों की चमक मानो लौट आई थी नीरा तुरंट अपना मुबाइल लेकर अपनी सीड से दूर निकल जाती है अपने ओफिस के एक केविन में आकर तुरंट कॉल रिसीव करते हुए कहती है कैलाश की आवाज नीरा को सुनाई देती है जब वो कहता है ये सुनते ही नीरा अपनी आखें बंद कर लेती है एक अजीब सी राहत का एसास नीरा महसूस कर रही थी कैलाश आगे कहता है तुम्हारी बहुत याद आ रही थी नीरा, इसलिए कॉल कर लिया, शायद तुम आफिस में होगी, कहीं मैंने तुम्हें डिस्टब तो नहीं किया कैलाश की आवास सुनकर नीरा को कितनी खुशी का एसास था, काश नीरा खुलकर उससे यह बयान कर पाती पर अभी वो बस, नहीं कैलाश, तुमने डिस्टब नहीं किया, इतना कहकर वो अपने आप को रोक लेती है कैलाश कुछ देर रुकता है, इस उम्मीद में कि नीरा कुछ और बात उससे कहेगी पर नीरा की आवास नहीं आती है, और कैलाश कह उठता है हलो, हलो, नीरा, मेरी आवाज आ रही है ना? हाँ कैलाश, मुझे तुम्हारी आवाज आ रही है नीरा जवाब देती है, कैलाश पूछता है फिर तुम अचानक चुप क्यों हो गई? यूँ ही कैलाश, कहने को तो बहुत कुछ है पर वैसे देखा जाए, तो कुछ भी नहीं यहाँ तो सब वैसे का वैसा ही है बस कुछ नया है, तो तुम्हारी गहर हाजरी जिसकी आदट डालना, मेरे लिए तो बहुत ही मुश्किल है फिर नीरा कैलाश से आगे कहती है तुम कब वापस आओगे कैलाश? कैलाश कहता है कैलाश की बातें नीरा के चहरे में खुशी लेकर आ जाती है तब ही कैलाश पूछता है मैंने यहाँ जो देखा है तुमसे शेयर करना चाता हूँ राजा मिराश से मेरी मुलाकात कैसी रही? सब बया करना चाता हूँ तुमसे मैं भी वो सब जानना चाती हूँ कैलाश गुरू जी की जिग्यासा भी बड़ी हुई है तुम्हें लेकर वो चिंतित भी रहते हैं कैलाश कहता है नीरा डैट से कह देना उनका बेटा उनकी उम्मीद पे खरा उतर रहा है और यहाँ उन्होंने मुझे जिस मिशन में भेजा था उसे पूरा करके ही लोटेगा नीरा मुस्गुराते हुए कहती है कह दूँगी कैलाश तुम अपना खयाल रखना हाँ तुम जिंता मत करो नीरा मैं ठीक हूँ बलकि ठीक ही नहीं शायद मैं कुछ ज्यादा ही अच्छा हूँ मतलब मैं कुछ समझी नहीं नीरा तुरंद कैलाश से अपनी आखें सिकोड कर पूशती है कैलाश नीरा को छेड़ते हुए कहता है पता नहीं क्यूं पर इस शहर की लड़कियों को मेरी शकल काफी पसंद आ रही है शायद मुझे देखकर सभी के चेहरे खिलते हुए देखा मैंने कैलाश नीरा के रेस्पॉंस का वेट करता है पर उसे नीरा कोई जवाब नहीं देती ना ही कोई सवाल उठाती है कैलाश आगे कहता है हलो नीरा मेरी आवाज आई की नहीं तुमने सुना मैंने जो कहा नीरा कहती है हाँ कैलाश मैंने सुनी तुमारी बात रेली? रेली कैलाश, खुश ना हूँ, तो क्या करूँ? जिस लड़के की मैं जान हूँ, उसे इतने बड़े शहर की लड़कियां पसंद कर रही हैं, उसे देख के उनके चेहरे खिल रहे हैं, यह तो मेरे लिए खुशी की ही बात है ना? नीरा बड़े ही सहज तरीके से जवाब देती है, कैलाश को नीरा का जवाब थोड़ा डिसपॉइंट करता है, वो उसे आगे छेड़ते हुए कहता है, तुम्हें जरा भी जलन नहीं हो रही, थोड़ी सी भी इंसिक्यॉरिटी का एहसास नहीं हुआ? नीरा कहती है, अच्छा कैलाश मुझे अब काम है, I'm in the office, so बाद में बात करते हैं, और ऐसा कहकर नीरा फोन काड़ देती है, हलो, हलो नीरा, अरे रुको तो, मैं तो बस मज़ा की, कर, कैलाश को एहसास होता है, कौल कट चुका था, और कैलाश की अवाज कोई नहीं सुन रहा था, जो भी हो, पर कैलाश नीरा से बात करके, काफी हलका महसूस कर रहा था, उसके चहरे में भी, वो खुशी और चमक दिखती, पर वैसा था नहीं, क्योंकि कैलाश ने, वापस, उ उसे पहचान पाना मुश्किल था, और उसके साथ वो ही भटी पुरानी थैली थी, जिसके अंदर कैलाश के बेश कीमती मनी रखे हुए थे, जिने थामे हुए कैलाश किसी दूसरे होटल की तलाश में निकल जाता है, पर इधर माइन्स के पास जीवा की हालत नाजुक हो च जीवा को बेहत खत्रे में डाल कर जीवा उन तीन नालों तक पहुच चुका था, और अब उसके हाथ उन नालों के वाल्स को बंद करने वाले लीवर में थे, जीवा जानता था कि इसे बंद करते ही उसका काउंट डाउन शुरू हो जाएगा, जिसके बाद उसके पास सिर् आदे घंटे का समय रहेगा, जीवा बीकु की और देखता है, वो पाता है कि बीकु और उसके सारे साथी वहां से जा चुके थे, जीवा के पास कोई और चारा नहीं था, उसे अपना काम पूरा करना ही होगा, पास ही लोट रहे बीकु से, उसका आदमी कहता है, मान गय सर, क्या आइडिया लगाया है, उस लंगूर को मजे चकाने का, ना तो कोई लीक था, और ना ही किसी नाले का पानी माहिंज में आ रहा था, अब उस लड़के को जेल जाने से कोई नहीं बचा सकता, बीकु अपने साथियों के बीच, उनका बास बना कहता है, इस लड़के को जैसों की भी शिकायत करने से पीछे नहीं हटते, अब आज इसे उन नालों को बंद करने, और उसके पानी को नीचे माइन्स में डाइवर्ट करने के इल्जाम में, और इसा कहता हुआ, बीकु आगे भड़ जाता है, और माइन्स में चल रहे काम, और वहां के मजदूरों क की निगरानी में लग जाता है, इधर जीवा ने तीनों नालों के वाल्स बंद कर दिये थे, और अब धीरे धीरे शहर की नालियों का पानी उपर उठने लगा था, क्या होता है जीवा के साथ और क्यलाश की नीरा से मिलने की बेसबरी कब तक उसका इम्तिहान लेती है, जा वी सवालों के जवाब के साथ फिर हाजिर होंगे मैं मरेगा नहीं के अगले और भी रोचक एपिसोड में सिर्फ पॉकेट एफम पर